हाय हेलो नमस्ते, राम राम, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे।
तो इसके बाद की एक क्लिप डिलीट हो गई क्योंकि बहुत ज़्यादा मेमोरी हो गई है फ़ोन में और एडिट करना पड़ता है तो डिलीट हो गई। ये मम्मी के साथ मैं आ गई हूँ चौकी में, जो कि आज हमें ग्यारह बजे आना था।
हाय वेलकम बैक तो मैं गई थी चौकी में, जहाँ पे हमारे लिए कंप्लेन गई हुई थी। तो वहाँ पे जी क्या हुआ वो आपको फुर्सत से बताऊँगी अभी। थोड़ा सा बता देती हूँ, हिंट दे देती हूँ कि जिन मोहतरमा ने कंप्लेन दी है वो मोहतरमा कह रही हैं कि वो बीमार पड़ गई हैं, वो हॉस्पिटल में हैं। तो वो मोहतरमा नहीं आई हैं जो कल चीख चीख के महिला थाना में हमसे बात कर रही थी, बदतमीजी कर रही थी, आज वो बीमार पड़ गई हैं अचानक से। एनीवे anyway, अभी उनको लगेगा जब भी टाइम तो वो हमें बुला लेंगे। और मीन वाइल मैं घर आ गई हूँ, घर पे आके मैं देखो यहाँ पे लंच की तैयारी कर रही हूँ। डॉल आने वाली डॉल को लेने के लिए जाना है। और ये टुक्की हमारी बेचारी, इतने दिन हो गए पता है मैं बाहर बाहर भाग रही हूँ, देखो मैं घर भी नहीं समेट पा रही हूँ। सब कुछ ऐसा लग रहा है कि बिखरा बिखरा पड़ा है, अच्छे से समेट नहीं पा रही हूँ। तो जल्दी फ्री होके मिलती हूँ। मेरे को कॉफ़ी पीने की बड़ी ज़्यादा क्रेविंग हो रही है क्योंकि सुबह से निकली हुई थी, तो अभी फटाफट पहले लंच बना देती हूँ। और लंच में मैं बना रही हूँ सोयाबीन पुलाव, लंच बना के और फिर मैं पीऊँगी अपनी कॉफ़ी और इतने में डॉल के आने का टाइम हो जाएगा। तो आ जाओ।
इन सब चीज़ों में ना सबसे ज़्यादा सफ़र जो करते हैं ना वो ना बच्चे और बुज़ुर्ग करते हैं। तो डॉल के भी यूटीज़ चल रहे हैं और उसकी पढ़ाई ठीक से हो नहीं पा रही क्योंकि मैं बहुत कम घर पे रहती हूँ।
फाइनली मेरी कॉफ़ी रेडी हो गई है और यहाँ पे ग्रीन चटनी रेडी हो गई है, वहाँ पे राइस बन रहे हैं। तो लंच ऑलमोस्ट रेडी है, बस एक विसल आएगी और अब मैं इंजॉय कर रही हूँ मेरी कॉफ़ी। और मैं आपको दिखाती हूँ कि अब टाइम हो गया डॉल को आने में, बस आधा घंटा बाकी है। तब तक मैं अपनी कॉफ़ी इंजॉय करूँगी और फिर डॉल को लेके आऊँगी और फिर आपको दिखाऊँगी कि आगे क्या रहता है पूरा दिन। यार नेचुरल लाइट में तो वीडियोस बड़े अच्छे आते हैं। तो अभी टाइम हो गया है पौने तीन और डॉल के आने का टाइम हो गया। तो मैं डॉल को ले आती हूँ और ये कपड़े मैंने ना कल रात को धोए थे क्योंकि दिन भर तो टाइम ही नहीं मिल रहा, तभी डॉल को लेके आते हैं। आ जाओ। स्टॉप पे आ गई हूँ और अभी डॉल का वेट कर रही हूँ, बस पाँच सात मिनट में डॉल आ जाएगी, फिर घर चल के लंच करते हैं। हाय वेलकम बैक. तो हालत देख के आपको पता लगी क्या होगा <laughs> कि हम लोग घर आ गए, डॉल को ले आई, लंच वंच हो गया, फिर वीडियो एडिटिंग में लग गई। तो मेरे को ये भूल ही गया कि आज मैं आपको अपने पूरा दिन का दिखा रही हूँ कि मेरा दिन कैसा जाता है। बहुत दिनों के बाद आज मैं थोड़ी देर शाम को घर पे रुकी हूँ। डॉल ने स्टडी की है और जो कपड़े हमारे सूख रहे थे वो उतारे हैं। डॉल का बैग यहाँ बिखरा हुआ है, मैं वीडियो बनाने आ गई इसलिए डॉल बेडरूम में चली गई है, अदरवाइज डॉल यहाँ स्टडी करती है। ये डॉल का रूम है। तो अब मैं आपको बताती हूँ आज की अपडेट की चौकी में क्या रहा। अपडेट आपको आज देने वाली हूँ पूरी। और <laughs> मम्मी का फ़ोन आ गया, एक बार अटेंड करके फिर से कंटिन्यू करती हूँ।
तो मम्मी का कॉल था, मैं मम्मी को बोल रही थी कि मैं ले जाती हूँ अगर आपका मन नहीं लग रहा तो और आपको नींद नहीं आएगी, अभी तो आठ ही बजी है, आठ भी नहीं बजी है अभी, हाँ आठ बजने ही वाले हैं। तो मम्मी कह रहे हैं कि नहीं तू सुबह भी इतने चक्कर लगा गई, अब इतनी दूर से फिर से आएगी तो रहने दे, मैं सो जाऊँगी, मैं मैनेज कर लूँगी। तो मैंने बोल दिया अगर नींद ना आए ना तो फिर भी मुझे कॉल कर देना। तो अब हम गए थे आ, हमारे पास वाले पुलिस स्टेशन में, जहाँ पे आ, हमारे खिलाफ जो कंप्लेन्स हैं वो मैं आपको बारी बारी से बताती हूँ। आप ये सोचो, कंप्लेन में बार बार उन्हीं फ़ोन्स का ही जिक्र आ रहा है, जो जो भी इल्ज़ाम है उन फ़ोनों के रिगार्डिंग है। जब समझौते की बात चल रही थी तो भी पहली शर्त यही थी कि हमारे फ़ोन वापस किए जाएं। ये लड़की बोल रही है कि फ़ोन मेरे हैं और एक दूसरा आदमी बोल रहा है फ़ोन मेरे हैं। वो जिस डॉक्टर का मैंने जिक्र किया था उसके भी आपको मैं दिखाऊंगी मैसेजेस जो उसने हमें फ़ोन के लेकर रखे हैं। तो जो फ़ोन जिसके भी हैं वो ना तो चुराए गए हैं ना छीने गए हैं, जैसे ही लिए गए वैसे ही आपको बता दिया गया कि हमें डाउट है कि इन फ़ोनों में ऐसा कुछ ना कुछ ज़रूर है जिसके लिए ये सब लोग इतना षड्यंत्र रच रहे हैं, इतना परेशान हो रहे हैं। मैडम ने एलिगेशंस लगाए हैं उस कंप्लेन में कि उसके दो फ़ोन ले लिए, उसके साथ लड़ाई कर लेते थे, फिर उसकी वीडियो बना देते थे। मैडम भूल गई हैं कि अगर लड़ाई कर भी रहे हैं, चलो मान लिया हम कर रहे हैं और वीडियो भी हम ही बना रहे हैं, पागल हो गए हैं हम कि लड़ाई भी हम कर रहे हैं, वीडियो भी हम ही बना रहे हैं, चलो यहाँ पे भी पागल बन जाते हैं। थर्ड बात, अगर हम वीडियो बना रहे हैं तो उसमें तो भाई तेरी भी आवाज़ आएगी, हमारी भी आएगी। ये तो है नहीं कि सिर्फ तेरी तेरी सुनेगी, हमारी भी तो सुनेगी ना उसमें तो। तो ये तो है नहीं कि मैं वीडियो अगर कोर्ट में दिखाऊंगी तो मैं वो आधी दिखाऊंगी या जितनी मैंने यूट्यूब पर डाली है सिर्फ उतनी दिखाऊंगी। मैं कोर्ट में पूरी वीडियो दिखाऊंगी जिसमें हम भी बोल रहे हैं। तो तू इस चिंता में मत पड़, ये जो इल्ज़ाम तू लगा रही है ये बेबुनियाद है कि हम वीडियोस लड़ाई करते थे, वीडियोस बना लेते थे। तुम इतने भोले नहीं हो, ठीक है। तुम्हारी जो हरकतें तुम दिखा रहे हो ना, लोगों को पता चल रहा है कि तुम किसी भी हद तक जा सकते हो पैसों के लिए। मेहनत की कमाना सीख लो, मेहनत से कमा रही हूँ, मेहनत से अपनी बच्ची पाल रही हूँ, समझी? तेरी जैसी नहीं हूँ, पैसों की डिमांड नहीं कर रही। इतनी इज्जत वाली थी ना, इतनी जमीर वाली थी तो खड़ी होकर गली में कह के जाती मेरा आदमी गया है लेकिन इज्जत के साथ यहाँ से जाऊंगी, अपना पैसा अपने पास रखो। तू तो हमें ब्लैकमेल कर रही है। अब जो ये कह रही है कि हम इसे मारते हैं, हम इसे कह रहे हैं दो लाख रुपए लेके यहाँ से चली जा, इसने ये लिखवाया। अब मैं आगे रिकॉर्डिंग ऐड करूंगी जिसमें ये महारानी अपने ताऊजी से फ़ोन पे बात कर रही हैं और उनको कह रही हैं ये लोग कह रहे हैं। इसकी ब्लैकमेलिंग की हद पे हम जब बिल्कुल परेशान हो गए ना तो ये चार लाख पे आ गई, फिर ये दो लाख पे आ गई। चार लाख वाली वीडियो भी आपको सुनवाऊंगी जहां ये चुपचाप बैठी है, दो लाख वाली भी आपको सुनवाऊंगी जिसमें ये अपने ताऊजी से कह रही है कि ये तो सिर्फ दो लाख दे रहे हैं, दो लाख भी अभी दे रहे हैं, इसके बाद दो लाख भी नहीं है। तो उसके ताऊजी कह रहे हैं कि नहीं लेने इतने तो हमें, तो ये कह रही है दो लाख भी मना कर दूं फिर। ये वीडियो भी आपको सुनाऊंगी।
बात कर लो फिर आपने करनी हो तो। कब आओगे?
कब आओगे? हेलो। मम्मी या तो आके बात कर लो, मैं तो तो मेरे तो आगे पीछे हो कोई, मेरे तो आगे पीछे हो कोई, फिर मैं अकेली क्या क्या कर लूं भाई? ताऊ से बात कराई हो। ताऊ बता दो लास्ट के करना है। ये तो कहे, ये तो साफ साफ कहे, चाहे मैंने तो कुछ भी बना दिया, लालची फलाना सब कुछ बना दिया। मैं ये कहूँ हमारे पास तो दो लाख है। ये दो लाख भी है, ये दो लाख ले तो ठीक है, नहीं तो वो भी कौन फिर उसके बाद मना कर दूं।
कि अब तू कह रही है मैं कंफ्यूज हूँ, हम फिर भी तेरे साथ है, तू बुला ले। प्रॉपर्टी की तरफ तो आंख उठा के देखना भी मत, ना तो तेरे पापा रख के गए, ना तेरी मम्मी रख के गई, ना तेरे भाई रख के गए, ना मेरा भाई रख के गया, ना तू रख के गई।
मेरा ये मैंने तो ये भी ऑप्शन रखा है, मैं क्या मम्मी
मेरी माँ का, मेरी माँ का मन, तू कह रही ना प्रॉपर्टी की बात मत करना, तुम करोगे तो चार सुनोगे प्रॉपर्टी के नाम पे। तो मेरी माँ को जीते जी हम बाहर भेज देगा घर से कि बेच दो इसको, पैसे हैं नहीं है वो तेरे को पता है।
नहीं नहीं ये तो पता है मेरे को सारा।
दो लाख कहाँ से करेगी? एक लाख उसने अपने मरेके की एफडी रखी हुई है, वो देके वो तेरे को एक लाख देगी, एक लाख हम देंगे। क्यों देंगे भाई? हमने ठेकेदारी ले रखी है तेरी। कभी दिए थे एक रुपए दीदी और को? कभी दीदी और को बिठा के रोटी भी खिलाई है तुमने? कभी दीदी और को वार त्योहार पे बुलाया भी है क्या? बुलाया हो तूने पड़ोसनों को है तेरी, बोलती तू पड़ोसनों के साथ, हमसे किस बात के पैसे मांग रहे हो? बनता ही नहीं, जायज नहीं बनता। तू पचास बंदे इकट्ठे कर ले, कोई कह दे कि इसने दस साल में अपनी नंदों के साथ एक रुपए का भी लेन देन नहीं किया, एक रुपया छोड़ दे, प्यार मोहब्बत का लेन देन नहीं किया, हम कौन होते हैं भाई तेरे को पैसे देने वाले?
ये एलिगेशन भी इसका चला गया। अब जी मैंने आपसे एक डिस्कस किया था कि मैं डीएसपी ऑफिस में गई तो वहां से ना मुझे दो तीन हमारे जिम मेट्स दिख गए जो हमारे ही टाइम पे जिम करते हैं वहां पे। उन्होंने जाते आते मुझे नमस्ते नमस्ते की हमने भी कर दी। तो जी एप्लीकेशन में मतलब कंप्लेन में ये पॉइंट लिखा गया है कि मैंने उसको ये धमकी दी है, मैंने ये कहा है कि मेरी जानकारी बहुत ऊंची ऊंची पुलिस में बैठे ऑफिसर से है, पुलिस वालों से है और मैं तेरा कुछ बिगाड़ दूंगी या ऐसे कुछ समथिंग थी। भाई मैं कौन होती हूँ भाई, मेरी तो खुद सुनवाई नहीं हो रही पुलिस में। मेरी सुनवाई हो रही होती, मेरी पहुंच ऊपर तक हो रही होती तो तेरी इतनी क्या औकात थी कि तू मुझे यहाँ तक चक्कर लगवा लेती। मेरी पहुंच कहीं नहीं है, मेरी पहुंच होती तो तेरी जैसी औरत की औकात नहीं थी कि तू मुझे चौकी थाने के चक्कर लगवा लेती। मैं तो फिर सिफारिश लगवा के अब तक तो केस से बाहर निकल चुकी होती।
हम इंतजार कर रहे हैं सच के बाहर आने का। तो जी मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों से एक ही बात कहती हूँ, हमें कोई समझौता नहीं करना, हम कोर्ट में मिलेंगे, हम कोर्ट में बात करेंगे, हम कोर्ट में मिलेंगे, मुझे कोर्ट के थ्रू फैसला करना है, कोर्ट जो डिसाइड करेगी हम इसको दे देंगे, कोर्ट जैसे कहेगी हम इसको वैसे के वैसे मानेंगे। अब मैं आपको ना डीएसपी ऑफिस से आरटीआई लगा के वो एप्लीकेशन लिखवा के लेके आऊंगी, जिसमें बयानों में ये भी लिख के आई है, हम भी लिख के आए हैं कि हमारा जो मसला है वो कोर्ट में चल रहा है और कोर्ट जो भी फैसला करेगी हमें वो मान्य होगा। मैडम ने एप्लीकेशन में पता है कोर्ट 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 सुन के मैडम बौखला गई। मैडम ना महिला थाने में जाके बोलती हैं कि मैं कोर्ट कचहरी के चक्कर क्यों काटूं, भाई पैसे तेरे को चाहिए ना, दस दस लाख रुपए, चार चार लाख रुपए, तो कोर्ट कचहरी के चक्कर मैं थोड़ी काटूंगी, मैं तो बिना पैसे मांगे भी काट रही हूँ, तू तो पैसे मांग रही है फिर तू तो काटेगी काटेगी। मैडम बौखला गई। मैडम ने वहां पे एप्लीकेशन में ये लिखवा दिया कि मैं उसे धमकी दे रही हूँ कि मैं तेरे को कोर्ट में झूठे केस में फंसवाऊंगी। तू बेटा दस सालों में मुझे समझ नहीं पाई, मैं धमकियां नहीं देती, मैं कर देती हूँ। अगर मैंने ऐसा कुछ झूठा केस लगवाना होता और ना तो पुलिस वाले पागल बैठे हैं और ना इतनी ऊंची ऊंची चेयर्स पे ऊंची ऊंची रिस्पेक्टेड पोस्ट पे बैठे हुए जज इतने पागल होते हैं, कोई झूठा केस लगवाएगा और लग जाएगा। तू मुझे इतना चक्कर थाने कचहरी महिला थाने सब जगह का कटवा रही है, अब तक तो मैं तेरा पत्ता काट चुकी होती अगर ऐसे झूठे केस लगते तो। समझी? हम तो अपने भाई की उसको भी नहीं निकलवा पा रहे क्योंकि हमने पोस्टमार्टम नहीं कराया, हम तो अपनी भाई की मर्डर का केस नहीं लगवा पा रहे, तू तो झूठी केस की बात कर रही है। मेरी इतनी औकात और हैसियत दोनों नहीं है कि मैं किसी पे झूठे कोर्ट केस लगवाऊं। एक कोर्ट केस डला है अब तक सिर्फ छह महीने में पहला कोर्ट केस। अगर मुझे तुझे झूठे कोर्ट में फंसाना होता ना केस में, तो अब तक तो तीन चार में घसीट चुकी होती तेरे को और तेरे घर वालों को। समझी? हम झूठ के साथ नहीं सच के साथ चलते हैं, और तुम लोग बौखला गए हो इतने सारे प्रूफ्स देख देख के। तुम्हें जो भी ये उंगलियां लगा रहा है ना कि ये इल्जाम लगाओ, ये इल्जाम लगाओ, ये इल्जाम, मैडम आप मेरे वीडियोस देख देख के ना स्टॉक कर करके सियानी होने की कोशिश कर रही हो, लेकिन हो नहीं पाओगी, अपने ही जाल में फंस जाएगी। तू जितने इल्जाम लगा सकती है लगा ले, करती जा, लास्ट में जब मेरी अति हो जाएगी ना, मैं तेरे पे मानहानि का केस करूंगी कि अब मेरी इज्जत पे बात आ गई है, तू कर ले, मैं अभी कुछ भी नहीं कर रही, कुछ भी। मेरी तरफ से तो कोई केस गया ही नहीं, जो केस गया वो मेरी माँ की तरफ से गया है। इतना बौखलाने की जरूरत नहीं है, सच अभी सामने आना बाकी है, ये तो शुरुआत है, शुरुआत में तुम इतना रंग दिखा रहे हो। तो ऐसे घटिया घटिया छोटे छोटे झूठे झूठे इल्जाम हम पे लगाए हैं, ये वो हैं दस पंद्रह कंप्लेंट्स की लिस्ट थी जिसमें से चार पांच मैं पढ़ पाई हूँ। मतलब मुझे याद है, मैं मेंटली थोड़े से स्ट्रेस में हूँ तो मुझे चीज़ें याद थोड़ी कम रहती हैं। तो अब मैडम आई नहीं है तो जी मेरे को भी एक दो दिन में बाहर जाना है, तो अब मुलाकात होगी। कोशिश करूंगी कल जाके कोर्ट में आरटीआई लगाऊं, वो दोनों बयान जो सीनियर सिटीजन सेल में हुए हैं और जो यहाँ पे हुए हैं वो लेके आऊं, और फिर पुलिस वालों को बोलूंगी जब ये डीएसपी सर के सामने थी, वहां पे इसने ये इल्जाम क्यों नहीं लगाए, क्यों नहीं कहा कि ये सब इसके साथ हुआ है? हमारे कोर्ट केस डालते ही आप बौखला गए, आपको दहेज के केस भी याद आ गए, आपको छेड़खानी के केस भी याद आ गए। जो इतने अच्छी अच्छी पोस्ट पे बैठे हैं ना, वो पागल नहीं है। तू कोर्ट, तू ये चौकियों में ले जा हमें, वो उनका फर्ज है, वो हमें भी कहेंगे कि तुमने ऐसे क्यों किया, और वो तुझे भी कहेंगे। लेकिन लास्ट में प्रूफ मांगा जाएगा, प्रूफ। तेरे पास क्या प्रूफ है कि मैंने तेरे को धमकी दी है? तू मुझसे मिली कब है? पच्चीस दिन से तो मैंने तेरी शक्ल ही नहीं देखी। कोई प्रूफ तो दे कि मैंने तेरे को फोन किया हो या इस बंदे के सामने धमकाया हो। ऐसे कोर्ट कचहरी किसी चीज को नहीं मानती। ऐसे होता ना तो मैं अब तक तेरे पे बीस मुकदमे दर्ज करवा देती। उसके लिए प्रॉपर सबूत होने चाहिए, समझी? जो तेरे को उंगलियां लगा रहे हैं, जो तेरे को लोग घुमा रहे हैं, तो घूमती जा, तो धीरे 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 अपने ही जाल में फंस जाएगी। तो ये थी अपडेट। ऐसे ऐसे बहुत सारे इल्ज़ाम मेरे ऊपर आए हैं, जिनका मैं पहले तो पुलिस चौकी में वहाँ पे बताऊंगी कि ये चीज़ें सब ऐसे हैं। अगर वहाँ पे बात नहीं बनती तो मैं एक ही वर्डिंग कहूँगी, जी आप एफआईआर दर्ज करो, मेरे ऊपर करो, मेरे खिलाफ करो, जैसा आपको ठीक लगे करो। मेरा लॉयर आएगा, मेरा लॉयर बात करेगा एफआईआर होने के बाद। तब तक मैं आप लोगों से कोई बात नहीं करूंगी। तो जी ये एक औरत की हरकतें हैं जो वो पैसों के लिए गिरती जा रही है, गिरती जा रही है, झूठ सच का सहारा ले रही है। मैं एक एक चीज़ सच के साथ चलूंगी ताकि मैं कहीं भी अपनी बातों से मुकरूँ नहीं, बदलूँ नहीं। इस टाइम मुझे आपके ना ब्लेसिंग्स की, प्रेयर्स की और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। चैनल तक आए हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। कोशिश करेंगे सब चीज़ें बैक टू बैक ठीक करेंगे, तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना चैनल तक आए हो तो, क्योंकि अभी आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत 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 ज़्यादा मैटर करता है। और हो सके तो वीडियो को शेयर कर देना, स्टोरीज पे लगा लेना। मिलते हैं नए व्लॉग में, till then bye bye, take care, keep praying, keep supporting, thank you.